अपका सुप्रिम कॉर्ट से अर्विन केज़िवाल को राहत नहीं एक बड़ी जानकारी अब तक महुचा रहे हैं केज़िवाल को जमानत देने से सुप्रिम कॉर्ट का इंकार दिली हाई कॉर्ट ने केज़िवाल की रिहाई पर लगाई थी रोक सुप्रिम कॉर्ट ने हाई उमीद के साथ पार्टी आगे बढ़ती है अर्विन केज जिवाल आगे बढ़ते हैं लेकिन फिर कोई राहत मिलती भी नजर नहीं आती है एक बड़ा अपडेट आपको दे रहे हैं सुप्रिम कॉर्ट से अर्विन केज जिवाल को राहत अब भी नहीं मिली है केज जिवाल को जमानत देने से सुप्रिम कॉर्ट ने इंकार कर दिया है आपको यहां जानकारी देते हैं कि दिल्ली हाई कॉर्ट ने केज़िवाल की रहाई पर रोक लगा रखी है अब इसी आदेश का पालन करते हुए सुप्रिम कॉर्ट ने भी रहाई से इंकार कर दिया है अर्विन के जिवाल की, सुप्रिम कॉर्ट की तरफ से कहा गया है हाई कॉर्ट के आदेश का इंतजार करना होगा लोगसवाद चुनाव के बीच में आकाश आनंद की आकरामकता को देखते हुए मायवती ने अपने भतीजे को अपरिपक बताया था इसके साथ ही आकाश आनंद से मायवती ने सारी सियासी शक्तियां चीन ली थी लेकिन जीरो सीटे और घटे वोट प्रतीशत ने मायवती को दो कदम पीछे हटने पर मजबूर कर दिया देखे रेपॉर्ट क्या आकाश आनंद दो महिने में परिपक्व हो गए क्या मायवती को भतीजे पर फिर भरोसा हो गया या फिर पार्टी को शून इसे शिखर पर आनंद ही पहुचाएंगे क्योंकि बस्पा सुप्रीमो मायवती के भतीजे आकाश आनंद की राजनीती में री एंट्री हो चुगी है लोगसभा चुनाओ के दोरान जिसे मायवती ने आप परिपक को बता कर पार्टी में रास्टिक कॉडिनेटर के पद और अपने उत्रा अधिकारी से हटा दिया था अब विधान सभा उप्चुनाओ में उन्हें फिर राजनीती में सक्रिये किये जाने की तैयारी है यूपी समेत अन्ने राज्यों में होने वाले विधान सभा उप्चुनाओ के स्टार प्रचारकों के लिस्ट में मायवती के बाद दूसरे नंबर पर आकाश आनंद का नाम है मायवती ने भतीजे को बड़ी जिम्मेदारी दे दी है आकाश आनंद बीसपी के नैशनल कॉडिनेटर बन चुके हैं स्टार प्रचारकों के लिस्ट में दूसरे नंबर पर आकाश का नाम है विधान सभा उप्चुनाओ के लिए उन्हें जिम्मेदारी मिली है बीसपी सभी विधान सभा उप्चुनाओ लड़ेगी लोग सभा उप्चुनाओ के दौरान आकाश आनंद के प्रचार अभियान को काफी आकरामक माना गया था उनके कुछ भाशनों की काफी चर्चा हुई थी एसे ही एक भाशन के बाद F.I.R. भी दर्ज हो गई थी तब कई राजनीतिक जानकारों का कहना था कि आकाश के तेवरों से बस्पा में एक बार फिर कुछ हलचल दिखने लगी है इसी दोरान पार्टी प्रहुप मायवती ने आकाश आनन से पार्टी के रास्टे कॉडिनेटर का पद और अपना उत्रा अधिकार वापस ले लिया था तब से पूरे लोगसभा चुनाओं के दोरान और अब तक आकाश आनन राजनीति में सक्रिय नजर नहीं आए लेके नब एक बार फिर वो बेस्दी के लिए प्रचार करेंगे क्योंकि जिस तरह से मंच पर दिखाए दिए साथ में आननद कुमार जो उँनके सगे भाई हैं वो जिस तरह से मंच पर दिखाए दिए तो यह दोनों बाते इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि आने वाले दिनों में बोजन समाज पार्टी का जो पिलर होगा राइट और लेफ का वो आनंद कुमार और आकाश अनंद के बीच में होगा यानी मैयवती जी उनके भाई उनके भतीजे या फिर आनंद कुमार के लड लेकिन आज की ये तस्वीर इस बात को साफ कर दे रही है कि उनको तमाम सिमेदारिय फिर से वापस मिलने जा रही है लेकिन दो राज्यों में स्टार प्रचारक बनाय जाने से माना जा रहा है कि अब वो धीरे-धीरे सक्रिय होंगे बस्पा सुप्रीवों की स्पैसले की राजनीती गल्यारों में काफी चर्चा हो रही है कई जानकारों का कहना है कि माया वती आकाश आनंड को पूरी तरह से राजनीती में लाने के लिए पिस्でしたयार कर रही है जानकारों के मुताबिक लोगसभाद चुनाओं के दोरान पार्टी सुप्रीमों ने आकाश आनन को श्रैद इसलिए हटाया क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि आकाश किसी विवाद में फसें पर बहाल करते हुए मन्य बहन जी ने उनको नेशनल कोडिनेटर बनाया है और अपना बहन जी ने उत्राधिकारी बनाया है पूरे देश की जिम्मेदारी दिया हमानी बहन जी ने कहा कि हम सभी उपचुनाओ लड़ेंगे जहां जहां यूपी में लड़ेंगे बसपा पिछले कुछ समय से मानेवर काशी राम जी का जो बताया रास्ता था उस रास्ते को भूल गई है आकाश आनत पहले भी यूपी के बाहर दूसरे राज्यों में पार्टी के लिए एहम जिम्मेदारियां सम्हाल चुके हैं इस बार भी रणनीती यही है कि पहले उन्हें दूसरे राज्यों में सक्रिय किया जाए फिर धीरे धीरे यूपी में भी वो सक्रिय नजर आने लगेंगे 2027 के विधान सभा चुनाओ तक उन्हें पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतारा जा सकता है गुजरात के कच में कॉलिज के दो चात्रों ने रील बनाने के चक्कर में कुछ हैसा कर दिया जिसे देख और सुन हर कोई हैरान हो गया है इन दोनों चात्रों ने कच के मुदरण के पास दो थार गाड़ियों को गेरे पानी में धकेल दिया समुदर की लईरों के बीच में इन दोनों गाड़ियां पानी में फस गई दोनों चात्रों को मुसीबत में देख स्थानिय लोगों ने उनकी मदद की और लोगों ने दोनों गाड़ियों को बाहर निकाला वहीं अब कच्छ पुलिस ने इन दोनों चात्रों के खिलाफ मामला दर्च कर लिया है मुंद्रा मरीन पुलिस ने करन सौर्थिया और परेश सौर्थिया पर लापरवाही में गाड़ी चलाने और लोगों की जान खत्रे में डालने के आरूप में मामला दर्श किया है अगली खबर नॉइडा से है जहां पर बेरोजगार लड़कों को एविएशन सेक्टर में नौकरी दिलाने का जहांसा दे कर ठगी करने वाले गिरोग का परदाफाश हो चुका है पुलिस ने ग्यांट के जुड़े हुए राजस्तान के भगवंता सिंग दिली के हर्श परिहार को गिरफतार किया है इस वर्जी कमपनी की सीईओ श्वेता मिश्चा भी फरार है हवाई अड़े पर नौक भी दिलाने का जहांसा दे कर ये लोग बेरोजगार लड़कों से ठगी करते थे इन लोगों ने थाना सेक्टर तिरस्ट में आफिस भी बना रखा था चार लाप्टॉप, साथ मुबाइल फोन, पुलिस ने बरामत किये गी आरोपियों के खातिय के साथ लाग 61,000 रुपे फ्रीज कर दिये गए है पंद्रा हजार करोड के जी एसटी फ्रॉड मामले में नौईडा पुलिस ने आरोपी महिला को गिरफ्तार किया है पुलिस ने तमिनाडू के कोयम बटूर से उसे गिरफ्तार किया है उसके ओपर 25,000 रुपे का इनाम खोशित था आरोप के मताबिक वो कहीं फर्जी कंपनियों के नाम पर धोगा दरी कर रही थी सुगन्या प्रभू पर फर्जी जस्तावेजों पर कंपनी बनाकर इन्पुट टाक्स क्रेडिट यानि ITC लेकर सरकार 15,000 करोर के राजस्वकर चुना लगाने का रूप है पुलिस इस से पहले इस मामने में 47,000 रुपियों को गरतार कर चुकी है नॉड़ा के बाद खबर इटावा से जहांके भरतना में कपड़े की दुकान में भिशन आग लग गई और आग देखते ही देखते हैं विक्राल रूप ले लेती है आग लगने से लाकों का नुकसान हुआ है सारा समान जलकर राक हो गया है गटना की सुचना पर फायर ब्रिगेट की तीन मौके पर पहुंची थड़ी मश्रक्त के बाद आपका पाभी पहना गया वरतना के रेलवेव फाटक के पास कि ए घटना है एक चोड़ी से ब्रेक के लिए आ रुकना होगा जल लोट रहे हैं